नमस्कार दोस्तों, दीप इलेक्ट्रॉनिक्स के और एक नया और फ्रेश वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। LCD LED TV के पैनल के बारे में तीन ऐसी पॉइंट जो आप सभी लोगों को जानना चाहिए। अगर आपके घर में कोई एलईडी टीवी है और उस टीवी का पैनल टूट चुका है किसी भी कारण के वजह से क्यों ना हो, तो उसको रिपेयर करने के लिए ये तीन पॉइंट आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। और अगर आप एक टेक्नीशियन हो, LCD LED TV repairing का काम करते हो, उस समय भी आपको ये तीन पॉइंट बहुत ही काम में आएंगे। वो तीन पॉइंट कौन कौन सी है ये सबसे पहले जान लीजिए, उसके बाद आपको इन तीन पॉइंट के बारे में विस्तार से बताऊंगा। LCD LED TV के पैनल के बारे में जो पहला पॉइंट मैं आप लोगों को बताऊंगा वो ये है कि सोनी, सैमसंग, एलजी या किसी भी ब्रांड का टीवी का पैनल टूट जाए तो उस टीवी के अंदर हम लोग किसी भी कंपनी का पैनल को लगा सकता हूं या नहीं। दूसरे पॉइंट में आपको ये बताऊंगा कि, कि अगर किसी भी LCD LED TV के अंदर एचडी पैनल लगा हुआ है, क्या उस टीवी के अंदर मैं फुल एचडी का पैनल लगा सकता हूँ, या किसी भी टीवी के अंदर फुल एचडी का पैनल लगा हुआ है तो उसके अंदर क्या हम एचडी पैनल लगा सकता हूँ। और तीसरे पॉइंट पे आपको ये पता चलेगा कि जब भी हमारा कोई भी टीवी का पैनल टूट जाती है, क्रैक हो जाती है, तो उसके अंदर हमारे को नया पैनल लगवाना सही रहेगा या नहीं। ये जो तीन महत्वपूर्ण पॉइंट है ये आपको सभी लोगों को जानना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको पहला पॉइंट के बारे में थोड़ा सा आपको विस्तार से बता देता हूँ कि किसी भी टीवी का अगर पैनल टूट जाए तो उस टीवी के अंदर सेम कंपनी का पैनल लगाना है क्या हम दूसरे पैनल को भी लगा सकता हूँ। देखिए दोस्तों, मार्केट में जो पैनल का जो मार्केट है ना, वो है कि कुछ लिमिटेड क्वांटिटी या लिमिटेड कंपनी वाला ही बनाती है। जैसे कि हो गया एलजी, सैमसंग, बीओई, कोस्ट, ये चार प्रकार का पैनल हमें मार्केट से इजीली मिल जाती है 32 इंच के अंदर। अगर 24 इंच के बारे में बात कर रहा हूँ तो इनोलक्स का ही पैनल हमें मार्केट से अलग से खरीदने के लिए मिलता है और बाकी सोनी, सैमसंग, एलजी 24 इंच मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। तो 24 इंच अगर आपका टीवी हुआ तो आपको इनोलक्स का पैनल मिल जाएंगे 236 नंबर का, या अगर आपके पास 32 इंच का टीवी है और उसके अगर अंदर पैनल को लगाना चाहते हो तो आपको मार्केट में चार ऑप्शन मिलती है। एक तो सोनी, दूसरा सैमसंग, तीसरा बीओई, चौथा कोस्ट का मिलता है। उसके अलावा भी और दो एक पैनल मिल जाती है जो कि हमें एम आई टीवी के अंदर लगाने के लिए या जिस मदरबोर्ड के अंदर पहले से टिकॉन बोर्ड इनबिल्ट होता है उसके लिए हमें थोड़ा सा अलग से मिलता है। लेकिन अब हमारे पास ये बात आ जाती है कि मान लीजिए आपके पास एक सैमसंग का टीवी है और उसके अंदर एलजी का पैनल लगा हुआ है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं है, जो लोग कस्टमर्स होते हैं उनको पता नहीं है, मतलब उनके पास क्या होता है कि सोनी का या एलजी का टीवी है, उसका मतलब ये है कि पैनल का अंदर भी एलजी या सोनी का कंपनी के वाला है का ही लगा हुआ है। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि सोनी के अंदर भी आपको एलजी का पैनल मिल सकता है, या मार्केट में जो हमारा नॉन ब्रांडेड एलईडी टीवी मिलता है उसके अंदर आपको खास करके एलजी, सैमसंग, कोस्ट और बीओई का ये चार प्रकार के पैनल मिलता है। तो मान लीजिए आपके पास एक आकाई का टीवी है और आकाई का टीवी का पैनल टूट चुका है, लेकिन अगर आप मार्केट में जाओगे पैनल को लगाने के लिए, नया पैनल को लगाने के लिए, तो आप चारों में से किसी को भी एक लगा सकते हो और इसके हिसाब से ही आपका डिपेंड पड़ेगा कि कितना खर्चा होगा पैनल लगाने के बाद। मार्केट में जितने भी चार प्रकार के अलग अलग पैनल्स मिलता है जो कि सारे 32 इंच टीवी के अंदर इंस्टॉल हो जाएंगे या सेट हो जाएगा। जिस टीवी के अंदर टिकॉन वाला मदरबोर्ड लगा हुआ है उस टीवी को छोड़कर ये चार जो पैनल है वो सेट हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जो महंगा पैनल हमें मार्केट से मिलती है वो एलजी वाला मिलता है, क्योंकि एलजी पैनल के अंदर सबसे ज़्यादा जो पिक्चर क्वालिटी हमें देखने को मिलता है और ये सारे के सारे नॉन एचडी पैनल के अंदर ही मिलता है। फुल एचडी भी मिलता है, लेकिन हम लोग बात कर रहा हूँ नॉन एचडी, हम दोनों में से कोई सा भी लगा सकते हो। तो ये था दोस्तों हमारा पहला पॉइंट का थोड़ा सा जानकारी कि अगर आपके पास किसी भी कंपनी का टीवी क्यों ना हो, आप जो है एलजी, सैमसंग, बीआई, कोस्ट इस चार प्रकार का पैनल लगा सकते हो अगर आपका टीवी 32 इंच का हुआ तो। अगर आपके पास 24 इंच का टीवी है तो आपको इनोलक्स के अलावा कोई दूसरा पैनल बहुत ही कम ही देखने को मिलेंगे, ज़्यादातर इनोलक्स का ही लगाया जाता है और मार्केट से इजीली भी मिल जाती है। उसके बाद हमारा दूसरे नंबर पे जो पॉइंट था कि अगर हमारे टीवी के अंदर एचडी पैनल लगा हुआ है, क्या हम उसके जगह पे फुल एचडी का पैनल लगा सकता हूँ? तो यहाँ पे मेरा आंसर है बिल्कुल हाँ। आप किसी भी टीवी के अंदर नॉन एचडी और फुल एचडी यानी कि तेरह सौ छियासठ वाला रेजुलेशन वाला पैनल और उन्नीस बीस दस अस्सी, ये जो दो रेजुलेशन पैनल है जिसको एचडी और फुल एचडी बोला जाता है, तो किसी भी टीवी के अंदर लगा सकते हो। लेकिन आप चाहते हो कि फोर के टीवी के अंदर एचडी वाला पैनल लगाना या या एच डी टीवी के अंदर आप फोर के वाला पैनल इंस्टॉल करना चाहते हो तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। पॉसिबल हो पाएगा लेकिन इसके लिए आपको बहुत ही मेहनत करने पड़ेंगे, अलग से बोर्ड लगाना पड़ेगा, कन्वर्टर लगाना पड़ेगा, टू के से फोर के या फोर के से टू के, आप जो भी लाना चाहते हो तो वो उस तरीके से आपको लगाना पड़ेगा। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि अगर आपके पास एच डी या फुल एच डी टीवी है उसके अंदर आप फोर के पैनल लगाना चाहते हो तो ये अच्छा नहीं है। आपका जो टीवी का मदरबोर्ड है ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा और आपका पैनल भी ख़राब होने का चांसेस यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा रहता है। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि अगर आपके पास कोई भी टीवी है तो आप उसके अंदर एच डी या फुल एच डी वाला पैनल लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पे टेक्नीशियन के हिसाब से मैं थोड़ा सा जानकारी दे देना चाहूँगा कि जब भी हम लोग कोई एच डी टीवी के अंदर फुल एच डी पैनल को इंस्टॉल करने जाता हूँ तो इसके लिए हमें रेजुलेशन को चेंज करना पड़ता है। मान लीजिए हमारे पास कोई सोनी, सैमसंग, एल जी का टीवी का आया है जिसके अंदर हमें पहले से जो एच डी पैनल लगा हुआ था, लेकिन अब हमें उसके अंदर फुल एच डी पैनल लगाना है। तो इसके लिए हमें बोर्ड के अंदर जो चेंजेस करने पड़ता है, थोड़ा सा जो रेजिस्टेंस इधर उधर हमें करना पड़ता है, ये प्रोसेस हमारा जो ब्रांडेड टीवी होता है उसके अंदर हमें फॉलो करने होते हैं। उसके बाद अगर हम यूनिवर्सल टाइप के मदरबोर्ड की बात करें तो वहाँ पे आपको कोई भी रेजिस्टेंस वगैरह को इधर उधर नहीं करने पड़ते, सिर्फ आपको जो सॉफ्टवेयर है ना, जो रेजुलेशन सॉफ्टवेयर है वो हमें चेंज कर देना होता है। किसी किसी यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर रिमोट कोड के जरिए सॉफ्टवेयर को चेंज करा जाता है। किसी किसी मदरबोर्ड को हमें जो बायोस आईसी लगे होते हैं उस बायोस आईसी को फ्लैश करके नया वाला सॉफ्टवेयर को डाल के रेजुलेशन हमें सेट करना होते हैं। तो दोनों ही प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। अगर आपको एक बार जानकारी मिल गया इस सारी चीज़ का तो आप बहुत ही आसानी से किसी भी टीवी के अंदर एच डी से नॉन एच डी, नॉन एच से फुल एच डी में कन्वर्ट कर सकते हो अपने टीवी का पैनल को। उसके अलावा भी आपके पास और एक रास्ता होता है। मान लीजिए आपको सॉफ्टवेयर करना नहीं आता है, आपके पास प्रोग्रामर नहीं है, आप रेजिस्टेंस को ढूंढ नहीं पा रहे हो कि कहाँ पे रेजिस्टेंस हमें बदलना है, जिसके बाद हमारा फुल एच डी से नॉन एच डी हो जाएगा, नॉन एच डी से फुल एच डी हो जाएगा। तो इसलिए हमारे मार्केट में छोटा-छोटा मॉड्यूल मिलते हैं जो कि आपको एल वी डी एस कन्वर्टर के नाम पे हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो छोटा-छोटा आप कन्वर्टर देख रहे हो ना, इस कन्वर्टर को लगा के आप एच डी से full H D, full H D से नॉन एच डी, उसके बाद आप अगर पिन्स का चेंजेस करना चाहते हो, थर्टी पिन्स आप फिफ्टी वन पिन करना चाहते हो, या आप नॉर्मल से फोर के में कन्वर्ट करना चाहते हो, जो कनेक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, या आप एफ एफ सी से आप जो है कनेक्टर वाला को एल वी डी एस में कन्वर्ट करना चाहते हो, तो ये सारे चीज़ आप इस तरीके का एल वी डी एस कन्वर्टर के ज़रिए कर सकते हो। ये सारे चीज़ मैं टेक्नीशियन के हिसाब से बोल रहा हूँ, क्योंकि टेक्नीशियन के पास बहुत सारे टीवी आते हैं और उस टीवी को ठीक करने के लिए या मॉडिफाई करने के लिए इन सारे जो मॉडिफाई करने का मॉड्यूल है ये ज़रूरत होती है। तो आप इस टाइप का चीज़ को भी रिपेयर करते हुए आप एच डी से full H D, full H D से नॉन एच डी कर सकते हो। उसके बाद लास्ट में हमारा जो पॉइंट था वो ये था, क्या टीवी का डिस्प्ले टूटने के बाद नया डिस्प्ले को लगाना सही रहेगा अपने जो अभी इस समय के रेट चल रहा है एलईडी टीवी का उसको देखते हुए। तो अगर आप एक कस्टमर हो, अपना टीवी का जो डिस्प्ले वो टूट चुका है किसी भी कारण के वजह से क्यों ना हो, लेकिन आपका जो टीवी है वो नॉन ब्रांडेड है, कोई ब्रांड वाला नहीं है, वो एस एम एल वाला टीवी है, तो मैं यहाँ पे रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप नया पैनल लगवाने की जगह आप नया टीवी खरीद लीजिए, क्योंकि एक एस एम एल वाला टीवी मार्केट से आपको सात हज़ार साढ़े सात हज़ार रुपीज़ के अंदर मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप एक नया पैनल को अपने एस एम एल टीवी के अंदर लगाने जाओगे तो क्या होगा कि आपका जो खर्चा है ना टीवी का जैसे ही पड़ जाएगा। कहीं कहीं आपको थर्टी टू इंच टीवी के अंदर नया पैनल लगाने के लिए आपके पास पाँच हज़ार से साढ़े पाँच हज़ार जो खर्चा है ले सकते हो, तो कहीं कहीं बार छः हज़ार भी हो जाता है। अभी इस समय थोड़ा सा रेट कम है तो इसलिए आपको पाँच हज़ार के आसपास या उससे भी कम कीमत में आपको चार हज़ार साढ़े चार हज़ार इसके आसपास आपको पैनल मिल जाती है इंस्टॉल करने के बाद। लेकिन अगर आपके पास कोई ब्रांडेड टीवी है, सोनी, सैमसंग, एलजी इस टाइप का टीवी है, तो आप जो है पैनल को रिप्लेसमेंट करा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपका टीवी बहुत ही अच्छे चलेगा और आपको फ़ायदा भी होगा। क्योंकि एक सोनी, सैमसंग, एलजी का टीवी खरीदने जाओगे तो आपको लगभग पंद्रह बीस हज़ार से कम नहीं मिलेंगे। अगर आप एंड्रॉयड टीवी की बात करें तो एक एंड्रॉयड टीवी अगर आप लेने जाओगे सोनी, सैमसंग, एलजी के तो बीस पच्चीस हज़ार के आसपास मिल जाएंगे, या तो पंद्रह हज़ार से नीचे तो आपको नहीं मिलेगा सोनी, सैमसंग, एलजी का। तो उस सिचुएशन में आप छः हज़ार या पाँच हज़ार या चार हज़ार से आपका नया पैनल लग, लगा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें नॉर्मल एस एम एल टीवी की, तो उस टीवी के अंदर जो है आपको होलसेल में तो बहुत ही कम कीमत में मिल जाएंगे, पैनल के रेट्स के हिसाब से आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप एक कस्टमर हो मार्केट से खरीदने जाओगे तो आपको जो है एक दो हज़ार के आसपास ज़्यादा देगा, आपको नया टीवी मिल जाएंगे। तो यही जानकारी आप लोगों को देना चाह रहा था, क्योंकि इस जो तीन पॉइंट है इसके ऊपर बहुत सारे कमेंट मेरे पास पहले भी आ चुका था, अभी भी आ रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जो तीन इन्फॉर्मेशन है बहुत ही अच्छा लगा है, और ये तीन जानकारी के जरिए आगे आपको कोई भी कंफ्यूजन में नहीं रहना पड़ेगा कि हमारा टीवी का पैनल टूट चुका है तो इसको बदलना सही रहेगा या नहीं रहेगा, कौन सा पैनल लगाना है, किस कंपनी का लगाना है, सारे जानकारी आपको मिल चुका होगा। तो अगर आपको लगे कि इस वीडियो के जरिए आपको कुछ भी जानकारी मिला है तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपके मन में किसी भी प्रकार के कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके आप बताइएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई जल्दी ही किया जाएगा, हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.